अस्सलाम वालेकुम, welcome to Punjab Educators. Dear students, आज हम क्लास फ़र्स्ट ईयर के चैप्टर नंबर वन के Lecture नंबर 6 के अंदर input, input devices and types of input devices को डिस्कस करेंगे। आए लेक्चर का बाकायदा आगाज़ करते हैं कि computer को कोई भी चीज़ जो आप फ्राहम करते हैं वो डाटा की सूरत में हो या इंस्ट्रक्शन की सूरत में हो, उसे input कहा जाता है। Input को मज़ीद दो टाइप्स में डिवाइड किया जाता है। Number one is direct input and second is indirect input. Direct input एक ऐसा तरीका जिसमें किसी सोर्स से डाटा डायरेक्टली computer में एंटर किया जाता है, इसे डायरेक्ट input कहा जाता है। यहाँ पर सोर्स से मुराद वो पॉइंट है जहाँ पर आपका डाटा इस वक्त मौजूद होता है, जहाँ से आप उस डाटा को computer में एंटर करना चाहते हैं। मिसाल के तौर पर आपका डाटा बुक में मौजूद है, टेक्स्ट की सूरत में आप उसको computer में एंटर करना चाहते हैं, तो ये बुक उस डाटा का सोर्स कहलाएगी। इसी तरह से डाटा दिमाग में मौजूद है, आप computer में एंटर करना चाहते हैं तो डाटा का सोर्स वो पर्सन है जिसके ब्रेन में डाटा मौजूद है। ऐसा तरीका जिसमें सोर्स से डायरेक्टली डाटा computer में स्टोर किया जा सकता है उसे डायरेक्ट input कहते हैं। वो तमाम डिवाइसेस जिनकी मदद से आप सोर्स से डाटा डायरेक्टली computer में ट्रांसफ़र कर सकते हैं उन्हें सोर्स डाटा input devices कहा जाता है। मिसाल के तौर पर आपने बुक से डाटा स्कैनर की मदद से computer में करना है तो सोर्स आपकी बुक है और सोर्स डाटा input डिवाइस आपका स्कैनर है। तो स्कैनर आपकी बुक से डाटा स्कैन करके डायरेक्टली इमेज की सूरत में computer में स्टोर कर देगा। इसी तरह एक शख्स वॉइस रिकॉर्ड करना चाहता है तो माइक्रोफोन के ज़रिए अपनी आवाज़ computer में डायरेक्ट स्टोर करवा देगा। बिल्कुल इसी तरह डिजिटल कैमरा से तस्वीर खींचकर computer में आप स्टोर करवा सकते हैं। डिजिटल कैमरा और माइक्रोफोन भी आपके सोर्स डाटा input devices हैं। आएं अब इसकी input की सेकंड टाइप इनडायरेक्ट input के बारे में पढ़ते हैं। इनडायरेक्ट input ऐसा तरीकाकार जिसमें सोर्स से डाटा डायरेक्टली computer में स्टोर नहीं हो सकता, बल्कि दरमियान में कोई third party person intermediate element involve करना पड़ेगा जो आपके डाटा को computer में एंटर करेगा। तो इस मेथड को हम इनडायरेक्ट input मेथड कहते हैं। मसलन आप बुक से डाटा टेक्स्ट की सूरत में computer में स्टोर करना चाहते हैं तो अब आप स्कैनर की बजाय कीबोर्ड के थ्रू डाटा एंटर करना चाहते हैं, तो यहाँ आपको एक ऐसा शख्स चाहिए जो किताब से डाटा को रीड करेगा, फिर उसे कीबोर्ड पे टाइप करेगा, तभी आपका डाटा computer में स्टोर होगा। इट मीन्स कि अब सोर्स से डाटा डायरेक्टली computer में स्टोर नहीं होगा, बल्कि दरमियान में एक ह्यूमन बीइंग, एक इंसान इन्वॉल्व हो चुका है जो कि आपके उस डाटा को computer में ट्रांसफ़र कर रहा है। ऐसे input मेथड को हम इनडायरेक्ट input मेथड कहते हैं। डियर स्टूडेंट्स, आपने डायरेक्ट और इनडायरेक्ट input के बारे में पढ़ा।
और आपने ये भी जान लिया कि जब भी आप computer में डाटा input करते हैं, चाहे वो डायरेक्ट input हो या इनडायरेक्ट input हो, तो उसके लिए आपको कोई ना कोई input device की ज़रूरत होती है। आए अब हम input devices के बारे में पढ़ते हैं। Input devices से मुराद कोई भी ऐसा हार्डवेयर कंपोनेंट है जिसकी मदद से आप अपना डेटा या इंस्ट्रक्शन computer में स्टोर कर सकते हैं। Input devices की तीन मेन टाइप्स हैं, keyboard, pointing devices, source data input devices. तो स्टूडेंट्स, आने वाले नेक्स्ट लेक्चर में हम इन सब input devices और इनकी टाइप्स को डिटेल के साथ डिस्कस करने वाले हैं। तो तब के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में लगे हुए बेल आइकन को दबा लें ताकि आने वाला हर लेक्चर आपको मिलता रहे। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। Thank you so much. अल्लाह हाफिज़।